अलो फ्रेंड्स आज की टॉपिक अपने लाइफ को बेटर कैसे बनाए बैसे तो हर इनसान की जिन्दगी जीने का अपना एक अलग अंदाज होता है मगर एक आदमी का जनम सिर्फ अपनी जरूरते या अपने से बड़ों को सपना पुड़ा करना नहीं होता है हम मेंसे बहुत सारे लोग इनी सारी चीज़ों को ही बेटर लाइफ मानते हैं और काम में लगे रहते हैं असल में यह जिन्दगी नहीं है जो अपने तक ही सिमित रह जाए हमें वो आपको कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे कि हमें लगे अब हमारा बेटर लाइफ है तो फ्रेंड्स आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताने जारी हूं जो आपके लाइफ को बेटर बनाने में हेल्प करेगी कुछ टिप्स जो आप मेंसे बहुत सारे लोग जानते हैं बड़ जो नहीं जानते हैं इस पेसली उनसे रिक्वेस्ट हैं वो उन्हें ध्यान से सुने और रोजाना सेडियूल में लाने की कोशिस करें हमें जो लाइब भगवान ने दी है यह जो मानव जाती में हमारा जनम हुआ है यह एक स्रेस्ट यूनी है इसे यूहीं बेयर्थ ना जाने दे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं टिप्स नमबर बन आपको डेली 10 से 30 मिनट टहलने की आदत बनानी होगी टिप्स नमबर टू डेली कम से कम 10 मिनट बिल्कुल चुप चाप बैठे रहें अपने आपको मौन रखें इससे आपके मन को सांती मिलेगी नमबर थ्री लास्ट इयर के मुकावले इस साल आपको जादे किताब पढ़नी है नमबर फोर हमें डेली खूब सारा पानी पीना है जिससे हमारे सरीर में पानी की कमी बिल्कुल ना हो जिससे हम पूरे दिन भर एनरजी महसूस कर सके नमबर फाइब आपको कोसिस करना है कि आपकी बज़े से हर दिन दो लोगों के चैरे पर मुस्कान आ सके नमबर 6 आप फील केजिए कि जीवन एक स्कूल है और यहां आप सीखने के लिए आए है जो भी समस्या और दिक्कते यहां देखते हैं वो एक कोर्स का हिस्सा है यह सब लाइफ के पार्ट है 7 यह बात तो हमेशा याद रखें अगर आपको सच में लाइफ बेटर बनाना है तो मॉर्निंग का नास्ता राजा की तरह करें दो पहर का राजकुमार की तरह और रात का खाना विकारी की तरह 8 किसी दूसरे से नफरत करने के चक्कर में अपना कीमती समय और एनरजी बढ़वाद ना करें अगर आप नफरत ही करते रहें तो आपका जीवन बैतर नहीं बन सकता क्यूंकि यह जीवन बहुत छोटा है बिकार चीजों में अपना समय बढ़वाद ना करें 9. अगर आपको personal life को enjoy करना है तो अपने जीवन की तुलना दूसरों से बिल्कुल भी ना करे 10. गलती के लिए गलती करने बालों को माफ करना सीखिए ये आपका बड़पन ही होगा इससे लोग आपकी respect ही करेंगे 11. जो काम आप कर रहें इसके बारे में दुनिया क्या बोलेगी लोग क्या सोचेंगे ये काम आपका नहीं है ये सोचना काम आपका है ही नहीं दूसरी लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं ये काम उन्हीं पर छोड़ दीजिए बस अपने target पर focus रखें जीत आपकी ही होगी 12. समय इतना बलवान होता है कि हर घाव को भर देता है अपने अंदर patience धैरे रखें 14. इस्या और जलस करना सिर्फ समय की बढ़वादी है क्योंकि जरूरत का सब कुछ आपके पास है तो चिंता या किसी से भी जलस करना अपने life को हानी देना है बस 14. हर रोज दूसरों का कुछ ना कुछ भला करने की कोसिस करें एंड लास्ट में हर उस ब्याक्ति को या वीडियो सेर कीजिए जिसकी आप परवाह करते हैं जिससे वो अपने life को बेटर बना सके बहुत बहुत धन्यवाद मेरी वीडियो देखने के लिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप चाहते हैं कि आपके बताये गए टॉपिक पर वीडियो बना के लाओं तो प्लीज मुझे कमे बहुत बद धन्यवाद राधी राधी